Hello game lovers, GTA की दुनिया में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है गाइस। तो गाइस जैसे आपने मेरी लास्ट वीडियो अगर देखी होगी तो आपने देखा होगा कि Trevor और माइकल मिलके एक बहुत अच्छा मिशन करते हैं कंप्लीट, बट हो जाती है थोड़ी सी प्रॉब्लम मार्टिन मद्रासो के साथ।
Can't guarantee no chop you up into little
पता नहीं क्या प्रॉब्लम है, जब भी माइकल कुछ काम करता है तो मार्टिन मद्रासो के साथ कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो ही जाती है। तो लास्ट मिशन में भी ऐसा हुआ, उसने पैसे नहीं दिए तो Trevor ने गुस्सा आके उसकी वाइफ और उसकी कार को, वाइफ को उसकी कार में किडनैप करके यहाँ पर ले आया।
You are a good man.
और माइकल भी Trevor के साथ है, और क्योंकि माइकल की जान को खतरा है तो अभी माइकल यहाँ पर कुछ दिन छिपा रहेगा। लेकिन यहाँ पर आने के बाद Trevor को एक काम मिला है। उसका जो एक दोस्त है रॉन, उसने उसे एक काम बताया है जो कि अभी Trevor कर सकता है। वो काम यह है गाइस,
Army on the ground, Ron.
एक गैंग है, गैंग है मेरी वेदर, जो कि आपको पता होगा शायद अगर वीडियोस देखे हो तो, वो वेपन्स का काम करते हैं और वो आज कुछ वेपन्स इधर से उधर एक एरोप्लेन में ले जा रहे हैं।
Bullshit!
और अगर हम चाहें तो वो वेपन्स को अपने कब्जे में लेकर बेचकर अच्छे पैसे कमा सकते हैं। तो ये सुनकर Trevor हो गया है बहुत ही ज्यादा खुश और फटाफट रॉन को लेकर निकल चुका है अपनी गाड़ी में उन वेपन्स पे अपना कब्जा करने के लिए। तो let's see अब Trevor अपना काम कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा गाइस, let's see.
Longer called
तो पास ही में एक एयरपोर्ट है, आप लोग जानते होंगे, तो ज़्यादा दूर नहीं है यहाँ से। तो वहां पर हमको जाना है अभी और एक छोटा सा एरोप्लेन लेके उड़ना है, क्योंकि वो जो वेपन्स हैं वो एक प्लेन में अभी जा रहे हैं और अभी वो हवा में ही है। तो मैं एक छोटा सा एरोप्लेन लेके यहाँ से उड़ना है और फिर जाना है उस एरोप्लेन तक, ताकि हम उस पर कब्जा कर सके और वेपन्स ले सके।
every man and beast from
तो हम फिलहाल पहुंच गए हैं गाइस उस एयरपोर्ट पे, जो कि एक छोटा सा एयरपोर्ट है। लोकल पीपल इसको यूज करते हैं छोटे मोटे एरोप्लेन उड़ाने के लिए। कभी क्रॉप्स में दवाई डालनी है तो उसके लिए, या फिर कहीं आग लगी हो वहां पर पानी डालना हो उसके लिए। तो एक छोटा सा एक एरोप्लेन है, I am sorry, छोटा सा एक एयरपोर्ट है ये, यहाँ पर आ गया है। और ये है वो एरोप्लेन जो अभी Trevor उड़ाने वाला है और करने वाला है अपना मिशन पूरा। तो गाइस आज हम लेंगे एरोप्लेन चलाने के फुल टच मजे, और जिसको ये मजे लेने हैं वो देख सकता है ये वीडियो। चलो तो स्टार्ट करते हैं गाइस, और अब हम लेंगे एक लंबी सी उड़ान, करेंगे अपना मिशन पूरा। हालांकि जब मुझे ये समझ पता चला कि इस तरह से मिशन करना है, हवा में ही एरोप्लेन है, उन पे कब्जा करना है, तो मुझे तो ये लगता है कि पता नहीं कैसे होगा, लेकिन जैसे भी होगा अभी फिलहाल यहाँ से उड़ते हैं और जैसे जैसे समझ में आता जाएगा हम मिशन करते जाएंगे गाइस। यहाँ पर हम फिलहाल उड़ चुके हैं और आसमान एकदम साफ है, तारे कितने चकाचक दिख रहे हैं गाइस, अगर आपको दिख रहे हो तो काफी अच्छा लग रहा है। एकदम आसमान टंच है और पहाड़ों के बीच से होते हुए एक लेक के ऊपर से जा रहा है Trevor अपना काम पूरा करने के लिए। और मैं बता दूं, थोड़ा सा हमें इस गेम में एरोप्लेन को थोड़ा नीचे से नीचे उड़ाना पड़ेगा क्योंकि पास ही में मिलिट्री एरिया है और वो मुझे ट्रैक कर लेंगे अगर मैंने ज़्यादा ऊपर प्लेन उड़ाया तो। तो जितना भी हो सके मुझे नीचे से नीचे ही उड़ाना होगा ये प्लेन गाइस। तो मैं कोशिश तो कर रहा हूं, बट बीच में जब थोड़े बहुत माउंटेन्स आते हैं, कुछ ऐसी जगह आती है, थोड़ा सा ऊपर तो करना ही पड़ता है, बट ट्राई मैं पूरा ये कर रहा हूं कि नीचे से नीचे जितना हो सके उतना फ्लाई करूं। और ऐसे करते करते ही मुझे इस प्लेन तक पहुंचना है। तो फिलहाल मैं जा रहा हूं और अगर आप ध्यान से देखें गाइस तो बिल्कुल सामने इस टाइम ऊपर की तरफ वो एरोप्लेन जा रहा है और शायद वही वो एरोप्लेन है जो हमारा टारगेट है। तो अभी ले मैं जाना तो है मुझे उसके पास, थोड़ा जल्दी जा सकता हूँ, बट क्योंकि मैं ऊपर नहीं उड़ा सकता तो नीचे नीचे ही मुझे चलना पड़ेगा। और इतना नीचे भी कहीं ना हो जाए कि क्रैश ही हो जाए एरोप्लेन, इस चीज़ का भी बिल्कुल ध्यान रखना है मुझे। तो जितना हो सके नीचे लेकिन सेफ जोन में मुझे उड़ाना है। वो एरोप्लेन तो काफ़ी ऊपर है, तो इस हिसाब से तो मुझे लगता है कि पता नहीं हम कैसे वहां तक पहुंच पाएंगे, क्योंकि वो तो ऊपर है और हमें तो ऊपर जाना बिल्कुल अलाउड ही नहीं है। बट कोई बात नहीं, फिलहाल हम चलते हैं। और वो एरोप्लेन तो राइट साइड जा रहा है, लेकिन मैं थोड़ा सा घुमा के ले जा रहा हूँ क्योंकि राइट साइड पर ही मिलिट्री एरिया है, तो थोड़ा सेफ रहेगा। कोई बात नहीं, यहाँ से घुमा के ले जाएंगे, लेकिन फिर उस एरोप्लेन के पीछे अपने आप को लगा लेंगे तो कहीं ना कहीं तो उसे इंटरसेप्ट कर ही लेंगे हम लोग। सामने ही है वो प्लेन और सामने ही वो है, ये एरिया शायद मिलिट्री एरिया ही लग रहा है, एयरपोर्ट तो है, पर मैं नीचे नीचे फटाफट निकाल लेता हूँ यहाँ से, और ज़्यादा घुमा के ले जाऊँगा तो बहुत टाइम लगेगा। नीचे नीचे नीचे, बार बार गाइस, बार बार अलार्म और बीप्स की आवाज़ आती है और बार बार रॉन मुझे कॉल करके वार्निंग करता है कि नीचे चलाओ, इसलिए मुझे थोड़ा भी ऊपर जाने के बाद एकदम से नीचे करना पड़ जाता है। तो फिलहाल मैं अभी यहाँ पर जा रहा हूँ, नीचे रोड है, कार चल रही है और ऊपर मैं निकल गया हूँ अपने एरोप्लेन के लेके। सामने ही वो कार्गो वाला प्लेन दिख रहा है। जल्दी जल्दी करते हैं, ज़्यादा जल्दी भी नहीं कर सकते एक्चुअली, कितना जल्दी करेंगे, थोड़ा नीचे ही जाना है। अभी फ़िलहाल हमें नीचे नीचे अपने आप को सेफ रखते हुए उस एरोप्लेन का पीछा करते रहना है। और जब हम निकल जाएंगे मिलिट्री एरिया से काफ़ी दूर, तब हम ऊपर जाके अपने काम को अंजाम दे सकते हैं दोस्तों। तो फिलहाल हमें जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी है, हमें बस इस चीज़ का ध्यान रखना है कि हम उनके मिलिट्री के ट्रैकिंग डिवाइस में ना आ जाए, उनके रेडार में हम ना दिख जाए, उससे थोड़ा बच के रहना है।
और इससे भी बच के रहना है, कहीं नीचे ही पेड़ों में ना फंस जाए, पता चला उनसे सेफ्टी के चक्कर में किसी और प्रॉब्लम में आ जाए और प्लेन क्रैश हो जाए। तो पूरे ध्यान से मैं कोशिश कर रहा हूँ अभी चलाऊं, और बाकी तो बाद में पता चलेगा मैं कितने अच्छे से चला पाता हूँ, मिशन हो पाता है कि नहीं हो पाता। बट मैं ट्राई तो पूरा यही कर रहा हूँ कि बच के बच गया गाइस। अभी उस टैंक से टक्कर हो जाती, बाल बाल बच गया,
You speak to Oscar? The mech?
Touch हो गया था थोड़ा सा, बट अच्छा हुआ क्रैश नहीं हुआ, नहीं तो इतनी देर से जो उड़ा रहा हूँ प्लेन, इसकी सारी की सारी मेहनत बेकार चल जाती है। My god shit off. Okay guys, फिर से बचा। आ, थोड़ा सा तो ऊपर मुझे उड़ाना चाहिए, नहीं तो मैं अभी फिर से ये इलेक्ट्रिक वायर में फंस के और फिर एरोप्लेन गिर सकता था, बट बाल बाल बच गया। आ, पता नहीं कितनी और टाइम लगेगा कि जब मैं मिलिट्री एरिया से बाहर निकलूंगा, क्योंकि जब तक इसके एरिया के अंदर रहता रहूंगा मुझे नीचे ही फ्लाई करना पड़ेगा और मैं ढंग से एरोप्लेन का पीछा भी नहीं कर पाऊंगा और क्रैश होने का पूरा का पूरा डर रहेगा। बार बार माउंटेन्स या कभी कभी पेड़, कभी ब्रिजेस, कभी कोई खंबे आ जाते हैं और बहुत ही ज़्यादा रिस्की हो रहा है प्लेन को उड़ाना। बट क्या करें, अब हो सकता है वैसे तो अब काफ़ी देर हो चुकी है, हो सकता है अब हम ऊपर उड़ा सकें। हाँ गाइज, अब हम मिलिट्री जोन से बाहर आ चुके हैं तो ऊपर उड़ा सकते हैं। तो मैं निकल रहा हूँ पूरा का पूरा ऊपर की तरफ। अब मैं फटाफट जाता हूँ उस cargo plane के पास और धज्जियां उड़ा दूंगा उनकी गाइस, सारे के सारे हथियार लूट लूंगा, कब्जा कर लूंगा और बेच दूंगा माफिया को और हो जाऊंगा मालामाल। Let's go. जिस जिस को भी मालामाल होता है होना है गाइस, वो मेरे वीडियो को देख सकता है और मेरे साथ वो भी मालामाल हो सकता है। <laughs> जिस तरह से मैं मालामाल होऊंगा, एक्चुअली रियलिटी में तो नहीं होऊंगा, गेम में होऊंगा, तो गेम में तो जो भी लोग मेरे साथ रहेंगे, वीडियो देखेंगे, वो भी मालामाल हो जाएंगे। सामने ही वो एरोप्लेन आ गया है और मैं उसके पास जा रहा हूँ। मुझे बार-बार वार्निंग मिल रही है उस एरोप्लेन की तरफ से कि मैं पीछा ना करूँ, हट जाऊँ, लेकिन मुझे हटना नहीं है, मुझे एरोप्लेन घुसा देना है उस एरोप्लेन के अंदर। और गाइस आपने देखा एक मिसाइल भी मेरी तरफ आई, दो कई सारी मिसाइलें आ चुकी हैं गाइस। मुझे बच के रहना है और यहाँ पर घुसा देना है प्लेन। काफी मुश्किल हो रहा है बैलेंस बनाना, पता नहीं कैसे घुसा पाऊंगा। गोलियां चला दी हैं उनकी। ओके गाइस, एक्चुअली थोड़ा सा रह गया, मैं बिल्कुल एरोप्लेन के अंदर इसे घुसाने ही वाला था, बट थोड़ा सा रह गया। उनकी तरफ से गोलियां भी चल रही थी, मिसाइल्स भी चल रही थी, बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो रहा था अपने आप को बचाना, तो बचाने के चक्कर में थोड़ा सा मिस हो गया। कोई बात नहीं, इस बार हम फिर से ट्राई करेंगे और फिर से देखेंगे कि उसके अंदर घुस जाएं। और जहां तक मुझे लगता है मुझे फटाक से इसके अंदर एरोप्लेन घुसा के और फिर जितने भी इनके पास ये बंदे हैं, ये बॉडीगार्ड जो गार्ड जो भी हैं, इनको ख़त्म करना होगा और फिर हमारा काम ख़त्म होगा। तो इस बार देखते हैं जाएगा कि नहीं। ज-, लगता है यस गाइस आ गया है Trevor एरोप्लेन के अंदर और अब होगा आतंक। अब हम आतंक मचाएँगे गाइस और खत्म कर देंगे सारे के सारे लोगों को। अब हमें कोई नहीं रोक सकता। Let's go. दो तीन आदमी को तो मार चुका हूं, बाकी किधर है? ओके ये आ गया है, इसको भी ये गया गाइस। तीन चार आदमी जा चुके हैं। Let's see कोई और आगे आता है कि नहीं आता। अगर आएगा तो ठीक है, नहीं तो फिर मैं वहीं जाके उनको मारूंगा। चलो चलते हैं, इसको देखते हैं। ये गोली क्यों नहीं लग रही है? सामने आके ही मारना पड़ेगा, ऐसे लग हो नहीं पा रहा है। तो लगता है गाइस सारे के सारे, और नो एक और आदमी है, इसको भी फटाफट लेते हैं लपेटे में, रीलोड कर लेते हैं गन। और ये आदमी भी गया और लगता है फिलहाल लगता तो है कि सारे के सारे लोग मर चुके। कार, ओ शिट, और गाइस एक्चुअली कार पीछे की तरफ आ गई और ड्राइवर का काम पूरा नहीं हो पाया, तो हमें एक बार ये फिर से करना पड़ेगा। ओके गाइस, तो फिर से हमें एरोप्लेन लेके नहीं आना पड़ा है और हमें यहाँ से फिर से एक बार इन लोगों को खत्म करके फिर आगे जाना पड़ेगा और फिर हो पाएगा हमारा काम पूरा। तो फिर से हमने गोलीबारी शुरू कर दी है, कई सारे बंदे मार दिए हैं और इस बार मैं फटाफट सोच रहा हूँ आगे जाके मारूं, ज़्यादा वेट नहीं करूंगा इन लोगों का, थोड़ा थोड़ा आगे जाऊंगा ताकि किसी कोई आदमी अगर उनका पीछे आएगा तो उसको मार दूंगा और ऐसा ना हो मैं जल्दी से जाऊं वहां पर ज़्यादा लोग हों और फिर Trevor को ही मरना पड़े। और इस बार मैं इस कार से बच गया, मैं पहले से ही तैयार था। यहाँ पर कोई दिख तो नहीं रहा है। ओके यहाँ पर दो गाइस, दो आदमी खड़े छिप के मार रहे थे, तो दोनों को मैंने कर दिया है खत्म। देख लेता हूँ कहीं और कोई आदमी भी तो ना हो, कहीं पता चले पीछे से गोली लग गई। और उसके बाद इन सीढ़ियों से ऊपर जाना होगा। चलो चलते हैं क्योंकि यहाँ पर और कोई बंदा तो मुझे दिखाई नहीं दे रहा है फिलहाल। तो ऊपर चल के देखते हैं, ऊपर कोई हो सकता है। हाँ कहीं ऊपर ज़्यादा गार्ड्स ना हो। फटाफट मैं गोली मारना स्टार्ट कर दूंगा। ऊपर सामने ही खड़ा हुआ है गाइस, इसको मारता हूँ। और कोई तो नहीं है, और कोई नहीं दिख रहा है यहाँ पे। मुझे जाके अब करना है इस एरोप्लेन को ऑपरेट। तो गाइस आज हम सिर्फ एक नॉर्मल एरोप्लेन को ही चढ़ाने का म-, मजा नहीं लेंगे, आज इतने बड़े cargo plane को चढ़ाने का भी मजा लिया जाएगा। तो Trevor एकदम तैयार और ले रहा है पूरे मजे प्लेन चलाने के। और मैप में जो लोकेशन दी गई है अब हमें सिर्फ वहां पर जाना है और एरोप्लेन को कर देना है पार्क और हमारा हो जाएगा काम बिल्कुल पूरा। तो चलते हैं दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा स्मूथ चल रहा है ये प्लेन, क्योंकि cargo plane काफ़ी हैवी होता है तो ज़्यादा फास्ट नहीं होता, जल्दी से उसे टर्न नहीं कर सकते, कुछ नहीं कर सकते, लेकिन चलता बहुत स्मूथ है, आराम आराम से मुड़ता है, जो भी कुछ करना हो आराम से ही करता है, तो चलाने का पूरा मज़ा आ रहा है। उस छोटे प्लेन में क्या था कि जल्दी जल्दी हम उसको टर्न तो कर सकते हैं, लेकिन बैलेंस बड़ा बिगड़ जाता है, क्योंकि एकदम से इधर टर्न हो जाता है या एकदम से नीचे, एकदम से ऊपर। इस प्लेन में वैसी कोई बात नहीं है, ये जो भी कुछ करेगा आराम से ही करेगा, तो हम जा रहे हैं आराम से। और गाइस मुझे लगता है शायद दो प्लेन निकले, ओके, मुझे लगता है शायद इनसे हमें कुछ खतरा होगा, क्योंकि ये fighter plane थे, बिल्कुल मेरी बगल से निकले और मुझे लग रहा है वो शायद पीछे आ रहे हैं।
These guys! Fiddle yourself! Hey, Ron, so, um, the frickin' air...
तो गाइस जैसा हमने सोचा था वैसा बिल्कुल नहीं हुआ और हमारा प्लेन हो गया है क्रैश, क्योंकि वो जो fighter plane थे उन्होंने मारी है मिसाइल। तो हमारा गेम यहाँ पर ख़त्म नहीं हो रहा था। अभी हमें फ़िलहाल इस सामान को इन प्लेन से भी बचाना है और फिर उसके बाद ही हम ये उम्मीद कर सकते हैं कि हमारा काम होगा पूरा। तो अब हम दोबारा से आ गए हैं प्लेन के अंदर और इस बार फिर से ट्राई करेंगे उन fighter plane से बच जाएं और फटाफट अपना काम पूरा करें।
You with the mech?
Fighter plane से बच कैसे पाएंगे, लेकिन मुझे ये समझ में नहीं आ रहा क्योंकि fighter planes होते हैं बहुत ज़्यादा फास्ट और उनके पास है रॉकेट्स, मिसाइल्स। हमारे पास ऐसा कुछ भी नहीं है और ना ही हमारे पास उतनी स्पीड है, ना ही हम जल्दी से प्लेन को इधर उधर टर्न कर सकते हैं। तो बचना तो मुझे नामुमकिन सा ही लग रहा है, बट फिलहाल कोई बात नहीं, एक बार ट्राई करके देखते हैं। अगर बच जाते हैं, काम हो जाता है तो उससे अच्छा क्या हो सकता है।
Fighter jet?
इस बार फिर से आ गए हैं वो फाइटर प्लेन्स और ट्राई करूंगा मैं इनसे अपने प्लेन को बचाने की। थोड़ा नीचे चलता हूँ, सोच रहा हूँ कभी थोड़ा नीचे जाऊँ, थोड़ा ऊपर जाऊँ, थोड़ा टर्न करता रहूँ, तो शायद इसी चीज़ से बात बन जाए। <laughs> ये सिर्फ गाइस मेरा आइडिया है, पता नहीं क्या होगा क्या नहीं होगा, लेकिन अभी हम कि उनको शूट भी नहीं कर सकते, कुछ नहीं कर सकते, तो ये एक हमारे पास ऑप्शन है। बाकी एक ऑप्शन रॉन ने ये बताया है कि अगर मैं प्लेन को काफ़ी ज़्यादा ऊपर ले जाऊं तो भी हो सकता है कि वो fighter plane मेरा ज़्यादा कुछ ना बिगाड़ पाए। तो फिलहाल मैं ऊपर ले जा रहा हूं, लेकिन ज़्यादा ऊपर जाने के बाद बैलेंस कुछ बिगड़ रहा है इसमें, तो शायद हम बहुत ज़्यादा ऊपर तो नहीं ले जा सकते इसको। तो फिर कोई बात नहीं, नीचे आते हैं, फिर मैं ऊपर ले जाऊंगा, ऐसे ही करके देख लेते हैं, शायद हो सके तो हम बच जाएं। और भैया बाकी सब तो भगवान के ऊपर है, अपनी तरफ से कोशिश करते रहो, फल की चिंता मत करो, बस कम कर कर्म करते रहो गाइस।
I don't think you understand the effort I've gone to be here.
तो कर्म किए जा रहे हैं यहाँ GTA 5 में आज। <laughs> तो फाइटर प्लेन्स तो बिल्कुल अभी सामने दिख रहा है, और लेकिन मैं ट्राई करता हूँ बचने की। अभी ऊपर गया था, थोड़ा अब नीचे आ गया हूँ, फिर से देखता हूँ राइट साइड टर्न करके ऊपर जा रहा हूँ।
Shoot me down anyway.
बस यही मेरा और कुछ है ही नहीं। मैं कहाँ फंस गया गाइस आज आज लालच के चक्कर में Trevor बहुत बुरा फंस गया है और मुश्किल ही लग रहा है यहाँ पर तो लैंडिंग के लिए कोई जगह नहीं मिल रही और लैंड तो करने के लिए जगह मिलती भी तो भी नहीं कर सकते, बट कोई बात नहीं, ऊपर नीचे ही करते रहते हैं। और जब तक fighter plane पीछा नहीं छोड़ेंगे तो हम सेफली लैंड हो भी कैसे सकते हैं, क्योंकि प्लेन आ जाएंगे। और गाइज ये उन्होंने मुझे मार दिया है एक बॉम्ब और प्लेन लगता है एक इंजन तो गया प्लेन का, प्लेन कभी भी क्रैश हो सकता है। तो अभी हमें ये करना ये है इस गेम में कि अब हमें थोड़ा सा प्लेन को ऊपर ले जाना है और फिर उसके बाद उसमें से Trevor को करना है जंप। और क्योंकि ये मिशन अब कंप्लीट नहीं हो सकता, प्लेन को क्रैश होना ही पड़ेगा गाइस अब। और प्लेन क्रैश होगा तो Trevor को तो बचना होगा। तो फिलहाल अभी हमें करना है इसमें से जंप। प्लेन को ऑटो पायलट मोड पे डाल के Trevor फटाफट भागते हुए नीचे आ गए और पीछे की तरफ से अब हम लोग जंप करेंगे और अपनी जान बचाएंगे। माल तो नहीं मिल पाया, कम से कम जान तो बचे, जान बचेगी तो फिर फिल कमा लेंगे गाइस। तो आप यहाँ से जंप कर रहे हैं बिल्कुल फ्री फायर स्टाइल में। फ्री फायर और पबजी याद आ गया गाइस इस सीन को देख के। जीटीए में पहली बार फ्री फायर और पबजी का फील आ रहा है बुरी तरीके से। और चलो कोई बात नहीं, लेकिन यहाँ पर हम नीचे जाके फायरिंग नहीं करेंगे, यहाँ पर हम नीचे जाके सिर्फ करेंगे सेफली लैंड। और ये वही जगह है जिस एरिया में Trevor का वो घर है जहां पर अभी माइकल और Trevor रुके हुए थे, ये वही एरिया है। तो फिलहाल कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम यहाँ पे लैंड कर लेते हैं और आराम से Trevor पहुंच जाएगा फिर अपने घर। धीरे धीरे करते हैं लैंड गाइस। और गाइस ये वीडियो जो है ये मैं आज का वीडियो थोड़ा छोटा रखूंगा, यहीं पे बंद करता हूँ। और ये मिशन थोड़ा मुझे तो इंटरेस्टिंग लगा, पहली बार मैंने ऐसा कुछ किया कि छोट एक प्लेन को दूसरे प्लेन के अंदर घुसा दिया हो, ये मैंने पहले कभी देखा नहीं था और कभी किया भी नहीं था, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा मुझे। आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। लेकिन बस इस चीज़ का दुख है कि मिशन पूरा नहीं हो पाया, लेकिन कोई बात नहीं गाइस, शायद ये मिशन पूरा होने के लिए बना ही नहीं था, बट जो भी था इंटरेस्टिंग ज़रूर था। ठीक है guys, so thank you very much, thanks for watching my video, और please subscribe my channel and give your valuable suggestions in the comments guys. Thank you. और ये मिशन हो गया है पूरा गाइस, ये मिशन यही था। Okay guys, bye.